अस्सलाम वालेकुम, Kasauti at open mic cafe UAE special में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा और मेरे साथ मौजूद हैं Aftab Iqbal साहब, बब्बू राना, शकील चौधरी साहब, एफ एस जे और हमारे चैलेंजर भी हमारे साथ हैं साजिद चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
सर कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मिस मैं हवेली लखा से बात कर रहा हूँ, जिसका ओकाड़ा में आता है।
लो जी, ਮੁੜ ਤਾਂ ਆਪਦੇ ਹੀ ਹੋਏ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਬੜੇ ਸ਼ਨਾਸਾ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ।
जी जी।
तो चौधरी साहब क्या करते हैं आप?
मैं एसीसीए फाइनलिस्ट हूँ, एसीसीए के फाइनल एग्जाम मैं क्लियर कर रहा हूँ।
ओके, अच्छा, अकाउंटेंट बनने जा रहे हैं।
जी जी जी।
ऑल राइट। तो शख्सियत जिंदा?
नहीं, जिंदा नहीं।
जिंदा नहीं। मर्द?
जी।
एशियाई?
शकील साहब थोड़ी सी स्पीड स्लो रखिए, अगले को सोचने का टाइम दीजिए।
एशियाई कहा है इन्होंने?
अभी नहीं कहा। एशियाई।
एशियाई।
शकील साहब ਤਰਤੀਬ ਹੀ ਪੁੱਠੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ।
हाँ।
एक मर्द है, मर्द पूछा आपने, जिंदा पूछा है कि नहीं?
पूछ लिया, सब तो पहले वही पूछे।
जिंदा मर्द, जिंदा, एशियाई, जो कि इन्होंने कहा है एशियाई है, तो सा, साउथ एशियन?
जी, साउथ एशियन।
Pakistani?
Pakistani नहीं है।
Pakistani नहीं है।
हाँ, इसमें जो है ना मेरे ख्याल पीरियड जो है ना वो इम्पोर्टेंट होगा।
तो इंडियन है भैया?
जी
इंडियन है। अब आइए आप उनके तरतीब ना चेंज किया करें, अब आ जाएं उसके सन्न वफात पे।
साजिद साहब इनके इंतकाल को पचास साल से ज्यादा हो चुके हैं?
नहीं सर।
पच्चीस साल से ज्यादा?
बस इसके नजदीक ही है, आगे पीछे।
ओके।
98।
वजह शोहरत जो है वो अब
शोबिज, शोबिज हो सकता है
जी, शोबिज के ज्यादा चांसेस हैं।
अच्छा जी चौधरी साहब, वजह शोहरत शोबिज है?
नो सर।
अच्छा, सियासत और हुकूमत है?
नो सर।
इल्म फजल है?
No sir.
आहा, इल्म फजल भी नहीं है, सियासत भी नहीं है।
वाह, अच्छा फिर स्पोर्ट्स है जी वजह शोहरत?
No sir.
Big business पूछा जा सकता है।
बिग बिजनेस, बिग बिजनेस भी हो सकता है। ये पच्चीस साल पुरानी कही है
जी।
पच्चीस के आसपास है, तो दो चार साल ऊपर या दो साल चार साल नीचे, एग्जैक्टली पच्चीस नहीं है।
ओके।
नहीं, लेकिन दो चार साल आप आपने कहा था पच्चीस साल से कम हुआ है, यही कहा है ना?
तकरीबन पच्चीस, तकरीबन पच्चीस।
इसके आसपास है।
हाँ,
तकरीबन पच्चीस का मतलब है ninety eight, ninety nine, ninety seven, ninety six, नीचे आइए।
या।
और उधर हुकूमत थी नाइन्टीज में, नाइन्टी सेवन में वाजपेयी साहब की। अच्छा, जसवंत सिंह क्या सियासत और हुकूमत से बड़ा गहरा ताल्लुक लो?
बिल्कुल।
अच्छा, ये दिलचस्प तरीन बात जो है ना, ये है कि हमसे उसका शोबा अभी तक डिटरमिन नहीं हो सका। और उस उस दौर में कोई बिग बिजनेस की कोई शख्सियत, कोई
बिग बिजनेस हमने नहीं पूछा। रिलायंस का फाउंडर था धीरू भाई।
नीरू भाई का पीरियड यही है, ये इसके वालिद थे,
यही है पीरियड। बिल्कुल, अंबानी इसके जी जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली, दोनों भाइयों के, अनिल के और मुकेश के।
अंबानी साहब के अब्बा थे ना? जी। अच्छा भैया ये बताइए कि वजह शोहरत बिग बिजनेस है?
नो सर।
बिग बिजनेस भी नहीं है,
बिग बिजनेस नहीं है, सियासत हुकूमत नहीं है, इल्म फजल नहीं है, शोबिज नहीं है, स्पोर्ट्स नहीं है।
इल्म फजल भी हम पूछ चुके हैं ना।
जी जी
जी जी पूछ चुके हैं। रिलीजियस पर्सनालिटी ही पूछ सकते हैं,
लेकिन वो उसमें आ जाएगी ना इल्म फजल में,
we haven't determined रह क्या गया है, शोबा कौन सा रह गया?
या सियासत और हुकूमत में,
ये फिर नेगेटिव रेपुटेशन वाला पूछना पड़ेगा।
साजिद चौधरी साहब, जहाँ पर इन्होंने आपसे सवाल किया कि ताल्लुक बिग बिजनेस से है तो आपका जवाब यस होगा, या आप कह लीजिए कि बिजनेस से भी है, या आप कह सकते हैं कि बिजनेस से कह सकते हैं, या आप कह दीजिए कि बिजनेस से ताल्लुक है और वो वजह शोहरत नहीं है। यानी आप एक कंप्लीट नो टू बिजनेस नहीं कह सकते।
अब आप आप पे डिपेंड करता है।
ठीक है, जैसे डॉक्टर साहबा कह रही हैं बिजनेस से भी उसका उनका बनता है रिलेशन, लेकिन वजह शोहरत वो नहीं है।
जी ठीक हो गया ना,
अच्छा
मतलब ज्यादा मैंने आपको डी
आसानी
ये जो है ना, ये अब इसके हिसाब से अगर आप सोचें तो one personality that comes to mind is Nusli Wadia.
ट्रैक नहीं किया।
है।
Nusli Wadia who was also Nusli Wadia.
नुस्ली नुस्ली वाडिया भी, और फिर जो है ना मुंबई के डॉन, वहां पे दो तीन मुस्लिम डॉन्स हुए हैं बड़े बड़े।
जो सबसे बड़ा डॉन सो कॉल्ड जो डॉन मशहूर है वो तो जिंदा है अभी,
नहीं नहीं उसकी बात नहीं हो रही।
नहीं नहीं, वो जो जो फौत हो चुके हैं, हाजी हाजी मस्तान अली, क्या नाम था उसका?
हाजी मस्तान, हाजी मस्तान।
हाजी मस्तान।
हाँ, या कितने क्वेश्चन हुए डॉक्टर साहब?
तेरह सवाल।
मेरा ख्याल है ये फेथ वाला क्वेश्चन कर लेना चाहिए।
जी चौधरी साहब, was he a Muslim?
No sir.
No sir.
O
So he is non Muslim who has business also, but वजह शोहरत जो है वो बिजनेस नहीं है।
वो बिजनेस नहीं है।
किसी एक वाक्य और बुरी शोहरत, ये दो चीजें पकड़ें भैया।
देखिए नस्ली वाडिया, नस्ली वाडिया इज जिना साहब son in law.
Nusli Wadia बात बनती
We know him more.
grandson
तो है,
He was very he was very big in business.
ग्रैंडसन नहीं था उनका?
नहीं नहीं ग्रैंडसन नहीं था, Dina Wadia's husband, Parsi.
He was a Parsi,
Who actually I think embraced uh, Christianity later.
He was very big in business.
Bombay Dyeing, I think.
Bombay Dyeing, जी बिल्कुल।
वहीं से आए थे ना, गुजरात काठियावाड़ के ये टैनरी टैनरी बिजनेस से थे। बॉम्बे डाइंग उसी की एक्सटेंशन थी।
क्योंकि कोई किताब नहीं लिखी, कोई सियासत हुकूमत से ताल्लुक नहीं है।
जी यही कनेक्शन है उनकी वजह शोहरत। तो स्ट्रेट अवे निस्बत से जाइए, किसी बड़ी शख्सियत से कोई निस्बत थी, ये सवाल बनता है।
ठीक है, पूछें।
चौधरी साहब, इनकी वजह शोहरत किसी बड़ी शख्सियत से निस्बत थी?
नो सर।
No sir.
ये भी नहीं है।
ये कोई क्रिमिनल टाइप बंदा हो सकता है जी फिर।
We we still haven't determined कि इसका असल वजह शोहरत है क्या।
शकील, कोई इनफेमस शख्सियत?
या मेरा ख्याल है यही होगा जी। चौधरी साहब कोई नेगेटिव रेपुटेशन वाला बंदा है ये?
जी सर।
जी सर।
हाँ
सोलह सवाल।
गैंगस्टर ही होगा ना।
हाँ
जी सर, ये देख लें, ये देख लें कि वो जिंदा था उस वक्त तक, वो बाद में मरा है ये चार्ल्स सोबराज, और पता नहीं अभी तक मरा भी है कि नहीं, रिहा हो गया, मरा नहीं है, पता नहीं, मुझे ये नहीं पता।
हाँ, but he is not an Indian.
The serpent
sir ये मरा हुआ है,
But he is not an Indian.
क्या है जी?
ये मरा हुआ है।
ये मरा हुआ है, ये कंफर्म्ड मरा हुआ है,
का ताल्लुक बिजनेस से भी है और नेगेटिव रेपुटेशन है।
मतलब ये बंदा नेगेटिव शोहरत का हामिल है, यही कहा है ना आपने चौधरी साहब?
जी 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 जी।
बिल्कुल नेगेटिव शोहरत।
जी जी।
वो फूलन देवी के साथ कोई लिंक्ड आदमी तो नहीं है कोई?
वो ठाकुर जिसको फूलन देवी ने बाद में मारा था, the one who violated her,
इसको फूलन देवी को भी किसी ने इसी तरह मारा था ना,
नहीं यार, वो भी तो वो भी तो है ना
वो तो
वायलेंस रिवेंज।
आपका वो, वो जो डाकू है।
पॉलिटिक्स में आ गई थी ना।
हाँ, वो तो पॉलिटिक्स। तुमार सिंह, तुमार सिंह,
क्या सिंह? वो तो तोमार तो बड़ा खुद बड़ा दबंग आदमी था, उसके साथ तो जुल्म हुआ था और वो डाकू बना था।
मैं वही कह रहा हूँ ना।
वो वो ठाकुरों ने जुल्म किया था।
हाँ, कोई ना कोई तो वजह होती है ना।
तोमर उसका नाम था, भान सिंह तोमर, भान सिंह तोमर।
एक वो, एक और भी है ना, वो वीरापन भी तो है जो साउथ इंडिया में, आ, लेकिन वो उसका ताल्लुक तो सियासत से था, वो भी डाकू था। बिजनेस का मुझे नहीं पता उसका।
डॉक्टर साहब ये मारूफ शख्सियत तो है ना?
जी सर।
जी हमारे उलमाए कराम जो आसपास हैं वो कह रहे हैं जी मारूफ शख्सियत है, गैर मारूफ नहीं पूछी उन्होंने। हम पहुंच नहीं पा रहे उन तक, उस शख्सियत तक, ये एक अलग बात है, लेकिन है मारूफ। और अब तो इतने करीब पहुंच गए हैं कि एक infamous personality who had a business background also died very close to the turn of century, should be from Bombay, maybe Bombay underworld. Are you sure sir Rajan is alive?
Not sure.
क्योंकि Rajan was not a Muslim.
नहीं, Rajan is not a Muslim. एक तो वो भी है ना जिसके पे फिल्म बनी है शूट आउट एट लोखंडवाला, क्या नाम था, माया। लेकिन वो बिजनेस प्योर गैंगस्टर किलर।
और क्वेश्चंस कितने हुए डॉक्टर साहब?
सर सोलह सवाल।
सोलह।
Somebody who was hanged, somebody who was killed.
Maybe somebody who was killed outside India. आजकल ये भी एक सिलसिला चल रहा है ना, कनाडा वाला सीन भी हो रहा है आजकल।
हम्म।
कोई पाकिस्तानी जेल में कोई बंदा रहा हो, बहुत सारे बंदे रहे हैं। एक बंदा निकला था यहाँ से जिसके घर वालों ने बड़ी खप डाली थी, बड़ा मिन्नत तरला किया था जी बेकसूर है वो, और यहाँ से जाते ही फिर गया, कहता आओ जी मैं हैगा सा एजेंट।
इस तरह के मेरे ख्याल तीन चार लोग हैं।
हाँ, इन्हीं में से एक हो सकता है जो किसी Pakistani jail,
And I think they they were Sikhs mostly.
A businessman who is a spy.
हाँ, बिजनेस वाला वो जरा मुश्किल है इसके हवाले से।
हम्म।
कोई बहुत बड़ा बुकी, कोई बहुत बड़ा बुकी, क्योंकि वहां पर क्राइम जो है, लीडिंग क्राइम तो यही है, लीडिंग बिजनेस भी यही है देखा जाए तो। कोई गुजरात के जेनोसाइड में कोई बंदा इन्वॉल्व हुआ हो 2002 में। बॉम्बे दिल्ली पंजाब, बॉम्बे दिल्ली पंजाब, पंजाब। अब वो दो तीन थे जिन्होंने इंदिरा गांधी को मर्डर किया था,
वो तो दो सिख थे जो उसके गार्ड्स थे।
दो सिख थे, तो वो दोनों थे ना।
हाँ, वो तो उसके गार्ड्स थे, they were not business people.
हाँ, उसका बिजनेस से उनका कोई ताल्लुक नहीं था। फिल्म इंडस्ट्री की कोई शख्सियत, एफ एस जे सोचें, फिल्म इंडस्ट्री की शख्सियात, वहां भी बड़ा क्राइम चलता है।
वो फाइनेंशियल, हाँ अच्छा, नहीं बट वो तो यार शोबिज है ना, गुलशन कुमार, वो तो टी सीरीज वाला, वो तो शोबिज है।
वो टी सीरीज मर्डर वाला, वो सर वो तो खुद मर्डर हुआ था ना, जिसने जि, जिसने किया उसकी बात करें ना।
मैं वही कह रहा हूँ ना, वो तो मर्डर हुआ था।
मैं उस वक्त से मैंने टी सीरीज वाला उसी लम्हे मेरे जहन में आ गया था, लेकिन इन्होंने कहा शोबिज से कोई ताल्लुक नहीं है।
वो तो जो इल्जाम लगा था नहीं है ना, तो उसमें जो उसका one of the people accused of his murder was Nadeem, जो नदीम श्रवण डुओ था ऑफ म्यूजिक डायरेक्टर्स।
हाँ। जी जी।
तो मुझे इसलिए भी याद है कि Nadeem came to the UK, he was in refuge over there.
लेकिन नदीम की वजह शोहरत सर, वो तो मौसीकार था बहुत बड़ा।
हाँ हाँ बिल्कुल शोबिज था।
आपको पता है कैसे कैसे गाने उसने कंपोज किए, और ये ए आर वाई की सिग्नेचर ट्यून उसकी क्रिएशन है।
हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म।
ये न्यूज़ की, ए आर वाई न्यूज़ की, उसकी नदीम श्रवण, ये चंद दिन पहले हम जिक्र कर रहे थे।
हाँ जी, हाँ जी।
ये कोई बहुत बड़ा इस तरह का कोई, जैसे कोई गुरु पीली पत्ती, कोई गुटका, कोई इस प्रोडक्ट का कोई ओनर होगा,
जिसपे जिसपे कोई फिल्म बनी हो।
सत्या जैसी फिल्म, बीकू मात्रे,
ये ज्यादातर, ये जो ज्यादातर फिल्में हैं ना,
वो सर वो फिल्मी नाम होते हैं, ओरिजिनल नाम नहीं इस्तेमाल करते, वो डिस्क्लेमर देते हैं।
ऑब्वियसली, और प्लस उसमें ज्यादातर वो जो हैं वो एक्सटॉर्टर्स होते हैं। वो ज्यादातर दिखाते हैं कि जी वो बिल्डर को उठा लिया, ठीक है ना, उससे पैसे निकलवा लिए, फिल्म वाले को उठा लिया, उससे पैसे निकलवा लिए।
अच्छा जी, फिर कंसीड करें, हम तो सारी रात बिठाए रखेंगे चौधरी साहब वैसे ही नींद के साथ।
नहीं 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 नहीं, एक मिनट है, दो चार
चार क्वेश्चन तो हमें करने चाहिए कंज्यूम जी।
तो वही कह रहा हूं ना, चार क्वेश्चन जल्दी जल्दी कंज्यूम करें और कंसीड करें।
पूछे जी बॉम्बे से ताल्लुक था या नहीं था?
देखें चलें, जाहिर है क्वेश्चन आया तो आप इस्तेमाल तो करने हैं।
तो ले आए ना,
चौधरी साहब, ताल्लुक बॉम्बे से था?
जी सर, बॉम्बे से भी था।
बॉम्बे से भी था, यानी पीछे जंपल कहीं और का होगा, लेकिन उसकी हुकूमत थी अंडरवर्ल्ड की, वो यही होगी। सर राजन की तरफ, राजन की तरफ बात
हम नाम लेंगे ना, जब हम नाम लेंगे तो बॉम्बे लफ्ज वहां पे यूज होगा, मतलब उसका रिलेशन था बॉम्बे से।
हाँ जी होगा, मैं, मैं भी होगा। Haji Mastan was a Muslim sir.
या वही ना, उसी दौर का कोई शख्सियत।
तो आप हाजी मस्तान को ना कहें, राजन हो सकता है।
ये कोई वही है, कोई बॉम्बे का डॉन ही है।
बॉम्बे का don, Bombay, Bombay jewellers, Bombay tailors, Bombay, अच्छा Bombay, Bombay studios, film studio, Bombay का डॉन, बम्बई का डॉन, बम्बई।
और बहुत सारे इस तरह के डॉन फिल्मों को फाइनेंस करते रहे हैं।
केम फ्रॉम एल्सवेयर, ज्यादातर तो दूसरी जगह से आए ना, दयावान।
दयावान तो और थी।
नहीं नहीं वो है, मैं I am just running them through my head.
ये फिल्म कंपनी जो थी, कंपनी, इसमें एक कैरेक्टर था
जो उसके साथ, जिसका पहले शुरू में उसके साथ काम करता है, फिर उसके खिलाफ हो जाता है, वो इंडियन, वो हिंदू था।
He was a Hindu.
Don है वो तो, मेन डॉन जो है वो तो मुसलमान था।
वो तो फिर मुसलमान था ना। यस।
नहीं, उसका साथ जो काम करता था ना, जो कीनिया चला जाता है और उसको पीछे वहां पर।
अच्छा जी, शोबिस से नहीं है ताल्लुक, इनफेमस आदमी है, बदनाम है, टेररिज्म की कोई वारदात, कोई टेररिस्ट था जिसने बॉम्बे में कोई वारदात की, किसी के ख़िलाफ़ वारदात की किसी, या फिर डॉन था अंडरवर्ल्ड का। अब अंडरवर्ल्ड है या टेररिज्म है? टेररिज्म की कोई शख्सियत नज़र नहीं आ रही सर।
अंडरवर्ल्ड ही है।
It is underworld, Bombay underworld के साथ गहरा ताल्लुक था। तो ये सर फिर क्या रहा, राजन, छोटा राजन, या ये राजन ही की तरफ बात जारी है।
छोटा राजन,
सवाल कर दूं, बॉम्बे अंडरवर्ल्ड की कोई शख्सियत?
बिल्कुल।
शकील साहब?
बिल्कुल कर।
जी जी जी।
चौधरी साहब ये बताइए कि बॉम्बे अंडरवर्ल्ड की कोई शख्सियत है?
No sir.
No sir.
ਇਹ ਬੰਦਾ ਕਿਦੋਂ ਫੜ ਲਿਆਂਦਾ ਤੁਸਾਂ?
ਕਿਧਰੋਂ ਨਾ ਕਿਧਰੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਨੇ ਤੇ ਹੈ ਔਖਾ ਬੰਦਾ, ਚੀੜਾ। अठारह सवाल हो गए
जी।
ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਜਿੱਤੀ ਖਲੋਤੇ ਹੋ।
बॉम्बे, इसका मतलब एक इंसिडेंट है।
इंसिडेंट, वाकया। अब वाकया तो बहुत आसान होना चाहिए यार।
हम्म,
उसके आसपास को वाकया देखें क्या हुआ, कोई किडनैपिंग, कोई diplomatic,
could be a murder also.
बहुत बड़ा फ्रॉड,
<laughs>
कोई आ नहीं रहा ज़हन में।
कोई जमतारा की कोई शख्सियत, जमतारा से कोई शख्सियत आती है एफएसजे? क्योंकि आप फॉलोअर हैं इन चीज़ों के बहुत ज़्यादा।
नहीं आ रही, नहीं आ रही।
ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ 25 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ।
नेगेटिव, not अ डॉन, डॉन नहीं है, मुंबई से ताल्लुक है, वर्ड मुंबई भी आता है उसके उसमें।
98 के करीब डेथ हुई है।
सर आप ये भी तो देखें ना कि उसने जो वारदात की हो वो बहुत पुरानी हो, बहुत पुरानी, और मरा हो 2000 के करीब,
हाँ,
20 साल पुरानी वारदात करके, एटीज़ में उसने कोई हरकत की हो, सेवेंटीज़ में की हो। आप देख लीजिए ये गांधी के साथ कोई ताल्लुक, गांधी के बेटे के साथ संजय के साथ कोई ताल्लुक, संजय के साथ
Sanjay died in Sanjay died in air crash.
Air crash, बिल्कुल वो अपने जहाज पे खुद निकला हुआ था,
Rajiv was assassinated by a Tamil.
वो तो तमिल इशू था, तो तब का मामला है। फिर वहाँ पे कश्मीर में कोई वाकया, हजरत बल
वो तो मंगल बाग था ना, हजरत बल के वाक़े में तो मंगल बाग। ये बिजनेसमैन है और नेगेटिव रेपुटेशन है, so this has to be a singular incident.
जी, इसने किसी, किसी राइवल को मर्डर किया हो,
कोई मर्डर है, राइवल को मर्डर,
स्पाउस को मर्डर किया हो, अपनी बीवी को मर्डर किया हो,
ज्यादा चांसेस जो है ना वो स्पाउस <laughs> वाले लग रहे हैं मुझे।
ह्यूमन ट्रैफिकिंग की कोई शख्सियत ज़हन में आती है, कोई मशहूर?
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं, वो वो तो फिर उसमें आ जाता है ना, डॉन्स में आ जाता है, ह्यूमन ट्रैफिकर ये तो।
वो डॉन, ये वाकया है, ये वाकया है।
हाँ, ये वाकया है, ये वाकया है,
और पंजाब, दिल्ली पंजाब, दिल्ली पंजाब, मैंने कहा था दिल्ली पंजाब बॉम्बे, दिल्ली और पंजाब, इसके आसपास देखिए। बंगाल भी देख सकते हैं आप, बंगाल में भी हो सकता है, बिहार, बंगाल नहीं, दिल्ली में कोई वाकया
आया कहीं और से है और मुंबई में, most likely died in Mumbai.
जी। बाल ठाकरे के मानने वालों में से कोई,
वो तो ताल्लुक उसका फिर सियासत से हो जाएगा ना।
हाँ फिर सियासत से हो जाएगा। महाराष्ट्र में बहरहाल कोई है, कोई जुर्म महाराष्ट्र में कमिट हुआ हो?
I think we should concede with a good grace. कोई समझ नहीं आ रही।
ना, बिल्कुल नहीं आ रही।
नहीं, सवाल तो कंज्यूम करने हैं, ये तो नहीं हो सकता कि हम सब।
जी जी पूछें पूछें।
करें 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 करें।
हाँ।
अच्छा भैया ये बताइए कि किसी एक वाक्य से शोहरत पाई?
जी सर।
एक ही वाक़े की शोहरत है।
जी जी।
जी,
एक ही वाक़े की शोहरत है।
एक ही वाक्य की शोहरत, वाह वाह वाह। गंगा हाईजैकिंग केस।
आखिरी सवाल।
नहीं, गंगा तो बहुत पहले हाँ।
सर मरा बाद में है ना सर, वाकया पहले हो गया, मरा बाद में है।
हाँ नहीं वो बट गंगा गंगा का जो वो है हाईजैकर है
कौन?
जेलों में तीस तीस साल जेलों में सड़ते हैं सर।
वो तो बट देखो मुस्लिम्स
नहीं नहीं, जरूरी नहीं सारे मुस्लिम नहीं ना होंगे, कोई एक आध सिख भी होगा,
नहीं, वो तो मुस्लिम थे दोनों।
दोनों मुस्लिम्स थे।
कोई और फ्लाइट,
नहीं ये सिंपल ये कोई फ्लाइट फ्रूट उससे कोई ताल्लुक नहीं लगता मुझे। ये ताल्लुक लगता है सीधा सीधा
कोई सीधा होमिसाइड केस है,
ये एक सिंगल इंसिडेंट है।
एक वाक्य
और ये जो है ना बिजनेसमैन हु देखो ये लगता ही है कि एक single but significant event है।
crime, कोई बैंक का कोई बहुत बड़ा फ्रॉड सर, कोई फ्रॉड ऑफ द सेंचुरी जिसने कमिट किया हो,
हम्म।
ਇੱਕ ਤੇ ਫਿਲਮ ਵੀ ਬਣੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ।
मेरे जहन में नहीं आता। कितने सवाल अठारह हो गए उन्नीस हो गए?
सर आखिरी सवाल।
कोई बैंक फ्रॉड का बंदा हो सकता है सर। ये
मुझे मर्डर लगता है, आप कह रहे हैं बैंक फ्रॉड।
उस दौर का मर्डर कोई आ नहीं रहा ज़हन में। मर्डर लास्ट एक मिनट, एक मिनट थोड़ा सा आखिरी इसके ऊपर लगा दें, पूरे चारों इंजन्स का जोर लगाएं, ऑल फोर इंजन्स।
नहीं जी।
ये फ्रॉड करके अरबों खरबों का फ्रॉड क्राइम में जिसमें इन्हें शोहरत मिली, भाई साहब को बुरी शोहरत मिली।
अच्छा हाँ, एक सेकंड एक सेकंड, एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का।
हाँ जी, हाँ बॉम्बे, मेरे जहन में ये कि कोई बैंक का, आप स्टॉक एक्सचेंज की बात करें, कोई बैंक का कोई पता है क्यों मैं कह रहा हूं, मेरे जहन में क्यों आ रहा है? He is studying accountancy and he must be reading history of accounts in South Asia और अकाउंटेंट्स, बैंकिंग, बैंक क्राइम्स, क्योंकि बैंक क्राइम पढ़ते हैं ये।
बैंक क्राइम और ये स्टॉक एक्सचेंज का भी, हाँ स्टॉक एक्सचेंज का भी बहुत बड़ा एक क्राइम था।
जी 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 जी, एक बहुत बड़ा कोई घपला, कोई बहुत बड़ा कोई बैंक फ्रॉड, कोई बहुत बड़ा स्टॉक मार्केट का फ्रॉड, कोई यही डेफिनेटली ये होगा, डेफिनेटली। अब उसमें कौन इन्वॉल्व है बंदे का हमें नहीं पता, लेकिन क्राइम डेफिनेटली यही है सर। इसके अलावा रडार पे कोई और क्राइम आता नहीं है।
अग्रीड।
पूछ लें फिर कोई क्राइम की नौयत पूछें, फिर उसके बाद नाम लेते हैं, ऐसे ही ए बी सी कर देंगे, बब्बू राणे का नाम ले देंगे।
<laughs> मुझे याद है कि बॉम्बे का स्टॉक एक्सचेंज का बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ था।
आप पहले तो ये बताएं, नहीं अब कोई ऐसा सवाल करें जिसमें बैंकिंग, स्टॉक एक्सचेंज,
हम्म। Financial financial crime
या फाइनेंशियल बस पूछ रहे हैं। हाँ।
हाँ बा फाइनेंशियल। अच्छा जी, को बहुत बड़े फाइनेंशियल फ्रॉड की कोई शख्सियत थी।
financial crime.
जी सर।
<laughs> उनकी करिए इतने तक तो पहुंच गए।
नाम नहीं, नाम नहीं आ रहा।
नाम लेना है सर,
अब सिर्फ नाम लेना है सर हमने,
हम्म, नहीं, नहीं आ रहा, नाम नहीं आ रहा।
नाम नहीं आ रहा
कोई रेफरेंस दे दें या गिव अप कर दें।
सर, लेट्स गिव।
बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का मुझे याद आ रहा है। हम्म,
अच्छा जी, बाकी स्टॉक एक्सचेंज बहुत बड़ा डिबैकल, बहुत बड़ा एक हुआ था वो। हमारा शख्सियत का नाम नहीं आ रहा भाईजान, स्टॉक एक्सचेंज से मुतल्लिक कोई फ्रॉड था, स्टॉक एक्सचेंज से मुतल्लिक कोई शख्सियत है, नाम नहीं हमें आ रहा। आप जीत गए हैं, सिर्फ बता दें कौन है।
नहीं, आप बिल्कुल करीब पहुंच गए, नाम का तो फिर कोई इशू नहीं, आप बिल्कुल ठीक पहुंचे हैं। तो ये हर्षद शांतिलाल मेहता उसका पूरा नाम था, वैसे harshad mehta के नाम से मशहूर है।
हाँ हाँ।
एफएसजे, आप जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का फ्रॉड कह रहे हैं वही है एग्जैक्टली 1992।
नहीं नहीं, वो ठीक कह रहे हैं, बस उनका नाम नहीं आया, बाकी वो बिल्कुल ठीक पहुंचे हैं, मैं इसलिए बता रहा हूँ।
बिल्कुल।
और उसने 1992 में 5000 करोड़ इंडियन रुपीस का फ्रॉड किया था, जिसको अब अगर इन्फ्लेशन के हिसाब से हम करिए करें तो 20,000 करोड़ इंडियन रुपीस बनता है।
हम्म।
तो बब्बू भाई अगर उसको पाकिस्तानी रुपीस में करें और डेली हम 2 करोड़ खर्च करें ना, तो 100 साल बाद पैसे खत्म होंगे।
<laughs>
ਬੜੀ ਗੱਲ।
और नेचुरल डेथ मरा है रिसेंटली?
अ, नहीं, 2001 दिसंबर में इसको हार्ट अटैक हुआ था डिप्रेशन की वजह से। ये 1992 में पकड़ा गया था, इसने जेल काटी, वापस आके फिर दोबारा अपना बिजनेस शुरू से स्टार्ट किया था, लेकिन इसके दोस्त ने फ्रॉड किया तो एक दो जब उसकी रेपुटेशन दोबारा गई नीचे, तो फिर वो सदमा बर्दाश्त नहीं कर सका और हार्ट अटैक हो गया था उसको।
अच्छा, किस साल में मरा था?
ये 2001 में मरा था, यानी उस हिसाब से ये बनते 22 साल, तो 25 वो के नज़दीक ही बनते हैं।
चलो 2001। चले, thank you very much, thank you and FSJ well done, शाबाश।
ओके सर, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।
थैंक यू जी।
ਇਹ ਤੇ ਫਿਲਮ ਬਣੀ ਹੈ ਇੱਕ ਸਿੱਕਮ ਕੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ।
हाँ हाँ,
हाँ फिल्म बनी आफ्ताब भाई, आप लाजमी देखना, स्कैम 1992 नेटफ्लिक्स पे पड़ी है, आपको मजा आएगा।
ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾ।
अच्छा, स्कैम 1992।
हाँ, दी स्कैम 92 के नाम से है। तो जैसे आप मनी हाइस्ट का बोल रहे थे ना, समझ लें वो तो एक फिल्मी चोरी है। ये इसने जो मार्केट के लूप होल्स है ना उसको यूज करते हुए, तब रजिस्ट्रार ऑफिस होते थे, अब तो एक 5 रुपए की ट्रांजैक्शन भी, अ, सिस्टम में होती है ना, तो उसने समझ लें, अ, 2000 करोड़ का चेक विदाउट किसी एविडेंस के ले लिया था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से।
हम्म। हम्म।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो आप थोड़ा सा सम-, देखेंगे ना, आपको टेक्निकल उसमें वर्ड्स हैं थोड़े से अकाउंट के, तो आपको मजा आएगा।
ठीक। अच्छा चौधरी साहब, ये बताइए कि अगर आप अकाउंटेंसी ना पढ़ रहे होते तो इस शख्सियत के वाकिफ होते आप?
नहीं फिर समझ नहीं ना आनी थी, क्योंकि वो जो उसमें टर्म्स एंड कंडीशन यूज हुई है, subsidiary general ledger, bank receipts और इस टाइप की, वो समझ नहीं आएगी।
हाँ,
तो वो आप देखेंगे, अगर आप अकाउंट से रिलेटेड हैं तो आपको समझ आएगी, अदरवाइज एक दफा आपको गूगल करना पड़ेगा, फिर देखेंगे दोबारा समझ आएगी।
हम्म।
चलें, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया।
जी, हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल्ला साहब, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं डॉक्टर रूबा?
बिल्कुल ठीक ठाक, welcome to Kasauti.
Thank you.
Abdullah is from Bahrain. अच्छा जी अब्दुल्ला साहब, ये बताइए शख्सियत मर्द है,
जी सर, मर्द।
जिंदा?
नहीं सर।
एक मर्द जो जिंदा नहीं है, एशियाई,
जी सर।
पाकिस्तानी?
नहीं तो साउथ एशिया किधर गया सर?
देख लो,
जी सर, पाकिस्तानी।
क्योंकि ये जो तुम ओवरसीज पाकिस्तानी हो ना, तुम Pakistan को बहुत मिस करते हो, तो पाकिस्तानी शख्सियत आमतौर पे पूछते हो।
जी सर।
ताल्लुक शोबिज़ से है,
नहीं सर।
सियासत और हुकूमत से है?
कह सकते हैं सर, बट इनडायरेक्ट है, वो सियासत भी नहीं है, हुकूमत भी नहीं है।
इनडायरेक्ट है।
एक मर्द जो जिंदा नहीं है, ताल्लुक सियासत और हुकूमत से इनडायरेक्ट है।
जी सर, कह सकते हैं।
पंजाब से ताल्लुक भैया,
नहीं सर।
सिंध से ताल्लुक है,
नहीं सर।
केपी से ताल्लुक है?
जी सर।
शकील साहब, केपी की कोई शख्सियत जिस जिसका ताल्लुक सियासत से भी है, सियासत और हुकूमत से इनडायरेक्ट सा।
इनकी
शकील साहब आप ग्रेवयार्ड पे जाइए।
अब्दुल्ला साहब, इनके इंतकाल को पचास साल से ज्यादा हो चुके हैं,
नहीं सर।
पच्चीस साल से ज्यादा,
नहीं सर।
1998 के बाद
98 के बाद
यानी आपके ख्याल में वजह शोहरत सियासत और हुकूमत के अलावा भी है कोई?
जी sir.
This is what you mean.
Yes sir, सियासत और हुकूमत उनकी वजह शोहरत नहीं है सर।
ताल्लुक है।
इनडायरेक्ट
इनडायरेक्ट सा है सर, मेरे हिसाब से तो नहीं है, लेकिन इनडायरेक्ट सा है। बाद में अभी टीम जितना स्टडी किया है मैंने सर, मुझे तो नहीं लगता है, लेकिन इनडायरेक्ट सा कह सकते हैं आप।
इंतकाल को 25 साल से आपने कहा कम अरसा हुआ है।
कम
जी सर।
शकील साहब मजीद नैरो डाउन करें।
या दस साल का कर ले मेरे ख्याल में।
जी
अब्दुल्ला साहब, इनके इंतकाल को दस साल से ज्यादा हो चुके हैं,
ऑलमोस्ट सर।
ऑलमोस्ट। ओके,
ऑलमोस्ट। तो कौन सा सन बनता है
2013 के करीब।
2013।
अब इसके नज़दीक? तो मौलाना समीउल हक आते हैं और उनका ताल्लुक सियासत और हुकूमत से बहुत था।
जी जी। फिर प्रेसिडेंट गुलाम इसहाक खान, उनका सियासत हुकूमत से ताल्लुक था।
हद होगी बहुत ही ज़्यादा, वो तो था ही हुकूमत से ताल्लुक, वो तो पैदाइशी हुकूमत में थे, वो भी पीरियड यही है। फिर बैतुल्ला महसूद की डेट ऑफ वो तो बात की है मेरा ख्याल है।
Could be around that period. Baitullah Mehsud, yes yes yes, या या
ये जो कह रहे हैं ना कि वजह शोहरत, मेरे जहन में बैतुल्ला महसूद आता है,
जी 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 बिल्कुल सही।
पीरियड यही बनता है।
बैतुल्ला महसूद से पहले भी हाँ एक हकीमुल्ला महसूद भी था, यस बाद में।
नहीं, मशहूर बैतुल्ला थे,
हाँ हकीमुल्ला भी खैर ठीक थे, मिलिटेंट थे दोनों। सो
बैतुल्ला महसूद। अच्छा जी, शोहरत एक मिलिटेंट की थी।
जी सर।
हाँ,
बीबी के हवाले से सवाल कर दें शकील साहब।
और दूसरा इनका वो भी था ना अपना मुनव्वर हसन जमात इस्लामी वाले, उन्होंने इनके हक में बयान दिया था जिसकी वजह से बड़ा प्रॉब्लम हुआ उनको।
हाँ
वो हकीमुल्ला महसूद थे
हाँ, वो हकीमुल्ला महसूद थे। जी जी, लेकिन हाँ, ये इनका अपना रेडियो भी था, ये अपनी मार्च
जी, और बैतुल्ला उनसे पहले थे। नहीं नहीं, वो फजलुल्लाह थे, वो वो फजलुल्लाह थे रेडियो वाले।
इन्हीं का मतलब ग्रुप ये वही था ना, महसूद ट्राइब से थे ये।
हाँ,
और बीबी का मर्डर एक बड़ी अहम जो है ना, जो इनके खाते में डाला जाता है। क्या ख्याल है, इस तरह डिफ्रेंशिएट हो जाएगा ना। अच्छा जी, बेनज़ीर भुट्टो का मर्डर इनके खाते में डाला जाता है,
नहीं sir.
Then he was not Baitullah Mehsud, फिर हकीमुल्ला महसूद ही हो सकता।
और उनका पूछा जा सकता है जी मुनव्वर हसन के हवाले से।
आपके नॉलेज में है कि बैतुल्ला महसूद का की तरफ इशारा करते हैं बड़े बड़े सूरमा के, उनका हाथ था इस ट्रेजेडी में,
जी सर, बैतुल्ला जी सर, बैतुल्ला मसूद को मैं जानता हूँ। वो बीबी के जो कत्ल में मुलव्वस, उनके ऊपर ऐसा बोला जाए कि वो मुलव्वस थे।
ओके,
तो ये आप रूल आउट कर रहे हैं। अच्छा ये बताइए कि
हकीमुल्ला की तरफ बात जा रही है।
जी हकीमुल्ला की तरफ जा रही बात, आप जो मिलिटेंट तो बस ये बुनियादी तौर पर ये थे दो।
हाँ नहीं, वो मुनव्वर हसन के हवाले से पूछा जा सकता है, उन्होंने बयान दिया था इनके हक में।
मुनव्वर हसन ने इनके हक में बयान दिया था जिससे बाद में बड़ी खलबली मची थी।
जी सर।
आपने हकीमुल्ला महसूद पूछा।
जी सर। सर इनका ताल्लुक बनता है सर हुकूमत और सियासत से?
नहीं, सियासत से तो बनता है भाई, बड़ा प्योर बनता है।
सियासत हुकूमत ही है,
और बैतुल्ला महसूद ने तो अपनी रियासत का ऐलान कर दिया था। वो सुबह सुबह मार्च किया करता था, सलामी लेता था, वो क्या था?
नहीं नहीं सर, ये मैं जी ये हकीमुल्ला महसूद का सर मैं पूछ रहा हूँ।
नहीं नहीं, दोनों का बड़ा ये दिस इज सियासत और हुकूमत।
सियासत हुकूमत ही है ये। देखें ना, अगर आप सियासत हुकूमत नहीं कहेंगे तो हम मिसगाइड होंगे, मिसलीड होंगे ना। इल्म फजल नहीं है, स्पोर्ट्स नहीं है, शोबिज नहीं है, तो फिर हम कैसे पहुंचेंगे उन तक?
मेरे हिसाब
लेकिन अब्दुल्ला साहब, I have a question, if you say के और कोई फील्ड नहीं है तो इन योर ओपिनियन क्या फील्ड है इनकी?
ये मिलिटेंट ही है मेरे हिसाब से तो डॉक्टर साहब।
जित, जितने मिलिटेंट हैं, जितने मिलिटेंट हैं इस वक्त वो सियासत कर रहे हैं अपनी अपनी।
ओहो, मिलिटेंट की
सो मिलिटेंट को आप किस फील्ड में लेके जाएंगे?
मुझे तो डॉक्टर साहब यही पता है कि वो बैड रेपुटेशन की वजह से वो मशहूर थे, क्यों ना इलेक्शन में उन्होंने कभी हिस्सा
ठीक है, लेकिन बैड रेपुटेशन भी तो किसी साइड पे जाएगी ना, किसी फील्ड में जाएगी।
नहीं नहीं, देखे ना, वो एक सियासी मकसद रखते हैं ना कि हमारा ये मकसद है, सियासत है ना मकसद। तालिबान की, वो अफगान तालिबान की सपोर्ट करते हैं, वो भी सियासत है, ये भी सियासत है। ये सोचा करें कि क्या हम उससे मिसलीड तो नहीं होंगे जो जवाब आप दे रहे हैं, क्योंकि वो वरना तो हम किसी फील्ड तक पहुंच ही ना सकते ना।
आपकी
अगर आप कहते हैं सियासत हुकूमत भी नहीं है, इल्म फजल भी नहीं है, शोबिज भी नहीं, तो फिर हम कहाँ जाएंगे?
फिर हम ना पहुंच पाते।
सर बहुत ही इनडायरेक्ट
आपके इस कंफ्यूजन से मैं पहुंचा हूं बैतुल्लाह महसूद तक,
जी सर।
क्योंकि पीरियड वही है।
चलो ठीक है sir,
थैंक यू अब्दुल्ला साहब।
thank you
Thank you brother, thank you.
okay ji.
thank you thank you ji.